Hi friends, you are most welcome in IAS Brahmastra online study group. Maps और डायग्राम के इस सीरीज़ में हम लोग इंडिया के नेशनल पार्क की शुरुआत करेंगे और इस वीडियो में हम लोग इंडिया के कुछ प्रमुख national park, Dudhwa national park, Jim Corbett national park, Rajaji national park and Nanda Devi and valley of flowers national park के बारे में बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं jim Corbett national park से हम लोग शुरुआत करते हैं। It is the oldest national park of our country. It was established in 1936। यह हमारे देश का सबसे पुराना पार्क है jim Corbett national park. और जब उत्तराखंड का विभाजन नहीं हुआ था तब ये उत्तर प्रदेश में हुआ करता था, लेकिन उत्तराखंड के विभाजन के बाद वर्तमान समय में यह उत्तराखंड में है। और यदि ज़िले की बात की जाए तो बेसिकली इसका अधिकांश विस्तार उत्तराखंड के नैनीताल ज़िले में है। इसके अलावा उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल ज़िले में भी इसका विस्तार है। इसके अलावा 1972 में जब प्रोजेक्ट टाइगर मूवमेंट की शुरुआत की गई थी तो बेसिकली प्रोजेक्ट टाइगर जो मूवमेंट था उसकी शुरुआत भी jim Corbett national park से शुरुआत की गई थी। यदि यहाँ के वेजिटेशन की बात किया जाए, जो नेचुरल वेजिटेशन प्राकृतिक वनस्पति है, तो बेसिकली साल, शीशम, पलास, अर्जुन ये यहाँ की मेन वनस्पतियाँ हैं। इसके अलावा वाइल्ड लाइफ की बात किया करें हम लोग तो टाइगर हो गया, एलिफेंट, डियर, बारहसिंगा, ये सब यहाँ के प्रमुख वाइल्ड लाइफ हो जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे rajaji नेशनल पार्क है। बेसिकली जो rajaji नेशनल पार्क है इसका विस्तार उत्तराखंड के हरिद्वार, देहरादून और पौड़ी गढ़वाल ज़िलों में इसका विस्तार पाया जाता है। बेसिकली जो rajaji नेशनल पार्क है ये भी हाईलैंड टाइप क्लाइमेट मतलब उच्च स्थलीय जलवायु को व्यक्त करता है। इसका परिणाम होता है कि यहाँ की भी जो प्रमुख नेचुरल वेजिटेशन है वो साल, पलास, अर्जुन, शीशम, देवदार प्रमुख वनस्पतियाँ हो जाती है इस क्षेत्र के। इसके अलावा मैंगो ट्री भी काफ़ी अधिक संख्या में पाए जाते हैं। यदि यहाँ जो जंतु हैं, जंतुओं की बात किया जाए तो बेसिकली एलिफेंट यहाँ की सबसे प्रमुख जंतु है। इसके अलावा टाइगर हो गया, डियर हो गया, वो भी यहाँ पे पाए जाते हैं। इसके अलावा ये Valley of flowers valley of flowers जिसका, जिसको पूरी तरीके से nanda devi and valley of flowers के नाम से जाना जाता है। यह भी जैसे कि Jim Corbett national park and rajaji national park जैसे उत्तराखंड में मौजूद हैं, उसी प्रकार nanda devi and valley of flowers national park भी उत्तराखंड के चमोली ज़िले में मौजूद हैं। और बेसिकली nanda devi हिल्स जो है उसके चतुर्दिक इस नेशनल पार्क का विस्तार पाया जाता है। और इसको वैली ऑफ फ्लावर्स कहने का आशय यह है कि यहाँ पे विशेष तौर पे ग्रीष्म ऋतु में रंग बिरंगे पत्तियों वाली घासें और फूल उगते हैं, इसीलिए इसको द वैली ऑफ फ्लावर्स के नाम से जाना जाता है। और यहाँ के वनस्पति की बात किया जाए तो कलरफुल ग्रासेस, विभिन्न रंग बिरंगी घासें, फूल उगते हैं। और साथ ही साथ यदि यहाँ के एनिमल्स की बात किया जाए तो एनिमल्स के तौर पे स्नो लेपर्ड जो हिम तेंदुआ होते हैं वो यहाँ पे पाए जाते हैं। इसके अलावा हिमालयन मस्क डियर पाए जाते हैं। इसके अलावा अन्य प्रकार के हिरण भी इस nanda devi नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। यह है dudhwa national park. Basically dudhwa national park एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अभयारण्य के तौर पे स्थापित हुआ था। 1977 में, 1977 में इसे नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा जो टाइगर के संरक्षण के लिए प्रोजेक्ट टाइगर जो आरंभ किया गया है, dudhwa नेशनल पार्क को 1987 में प्रोजेक्ट टाइगर का अंग बनाया गया। और बेसिकली यहाँ से घाघरा नदी पास करती है और यह उत्तर प्रदेश के प्रमुख रूप से लखीमपुर खीरी ज़िले में विद्यमान है। इसके अलावा इसका कुछ अंश पीलीभीत ज़िले में भी पाया जाता है। यदि यहाँ के वनस्पति और जीव जंतुओं की बात की जाए, natural vegetation and wild life की बात की जाए तो बेसिकली ये तराई ग्रासलैंड टाइप के क्लाइमेट का एग्जाम्पल है। यहाँ पे साल हो गया, सागौन हो गया, शीशम हो गया, बांस के झुरमुट हो गए, एलिफेंट ग्रास हो गया, हाथी हाथी घास, सबई घास, ये यहाँ की प्रमुख वनस्पतियाँ हैं। यदि वाइल्ड लाइफ की बात किया जाए तो बेसिकली टाइगर हो गया, एलिफेंट हो गया, डियर हो गया, ये यहाँ के प्रमुख वाइल्ड लाइफ है। बशर्ते जो dudhwa नेशनल पार्क है ये बारहसिंगों के लिए प्रसिद्ध है और विश्व में जितने भी बारहसिंगे पाए जाते हैं उसका लगभग 90 परसेंट अकेले dudhwa नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। और जैसा कि हम बता दें कि जो बारहसिंगा है ये उत्तर प्रदेश का ऑफिशियल एनिमल भी है। तो इस वीडियो में हम लोगों ने चार नेशनल पार्क की स्टडी किया, जिसमें Jim Corbett national park, Rajaji national park तथा nanda devi and valley of flowers, ये तीन नेशनल पार्क उत्तराखंड में है। और साथ ही साथ जो dudhwa नेशनल पार्क है ये उत्तर प्रदेश में विद्यमान है।